ये गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल कैसे हैं आप लोग उमीद है आप लोग अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे और मस्थ होंगे पर हमारे यहां रजस्थान जैपूर में सुबब बहुत ही खराब था मतलब चार बज के नौ मिनट पे भुकम का जो जटका आया वो बहुत ही तेज भाइबरेट हो रहा था ना कि पंखा जैसे लग रहा था कि खड़खड आवाज आ रहा था पंखे में से तो बहुत ही खराब सुबद था हमनों का तो समझ में भी नहीं आ रहा था गाईज की हो क्या राय पता भी नहीं चल रहा था यह जब तक उठे और बोल रहे है जैसे लग रहा था कि जमीन पर पैर भी नहीं रखा जा रहा था ऐसा हो गया था तो यह जटका तीन बार हम लोगोंने महसूस किया था फर्ष्ट वाला तो बहुत ही तेज था जो मतलब सच में दिल दहला देने वाला जटका था अगर वो यह तो कुछ सेकेंड के लिए था अगर थोड़ा सा और जादा रहता ना तो कुछ ना कुछ तो जरूर खराब होने वाला था ऐसा जटका था तो हम लोग जैसे ही मतलब जैसे ही लाइट अन करे और बाहर निकले तब तक तो थोड़ा सा नॉर्मल हो गया था तो जैसे हम लोग बाहर निकले तो थोड़ा सा एक बार और जटका आया और फिर तीसरा जटका भी आया तो हम लोगों का सुबा चार बज के नौ मिनिट वाला तो बोलिए हिमत गाइज बता नहीं सकते हैं इतना खराब जटका था वो तो सच में दिल दहला देने वाला जटका था और सुबा सुबा तो सब कोई नींद में तो पधा भी नहीं चलता है यार हो क्या रहा है ससे इसे यह बात था ना कि अलोगों को पता भी नहीं hyvä रहा है जब तक आदमी कुछ समझे तब तक थोड़ा सा नॉर्मल हो गया था क्लिप आप लोग के मेसिए आखिए कर मिभी पता चल जाएगा कि सच में मतलब कितना खराब चटका था वो कुछी सेकेंड का जटका पूरा दिल दहला देने वाला था तो हम लोग सब कोई बाहर निकल गये थे तीसरा जब चटका आया तो हम लोग सब कोई बाहर कड़े थे लेकिन मैं वो वीडियो सूट नहीं कर पाई थी क्योंकि उस समय कुछ दिमाग काम नह कर रही हूं तो उसे देखकर आप लोग भी समझ पाएंगे कि मतलब कैसा जटका था यह कि अगया हुआ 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 हुआ